नमो नमः। आज हम एक मजेदार पाठ को पढ़ने जा रहे हैं। ये एक गीति है जिसके रचयिता डॉक्टर विश्वास हैं। चलिए हम आज सबसे पहले इस गीत को गाते हैं, पाठ की व्याख्या और अंत में प्रश्न उत्तर अभ्यास संपूर्ण इसी वीडियो के साथ करेंगे, तो बने रहिए इसी वीडियो के साथ। राघव माधव सीते ललिते vimanyanam रचयाम। राघव माधव सीते ललिते vimanyanam रचयाम। नीले गगने विपुले विमले, नीले गगने विपुले विमले वायुविहारं करवाम। राघव माधव सीते ललिते vimanyanam रचयाम। उन्नतवृक्षं तुङ्गं भवनम्, उन्नतवृक्षं तुङ्गं भवनं क्रान्त्वाकाशं खलु याम। कृत्वा हिमवन्तं सोपानं, कृत्वा हिमवन्तं सोपानं चन्दिरलोकं प्रविशाम। राघव माधव सीते ललिते vimanyanam रचयाम। शुक्रश्चन्द्रः सूर्यो गुरुरिति, शुक्रश्चन्द्रः सूर्यो गुरुरिति ग्रहान् हि सर्वान् गणयाम। विविधाः सुन्दर ताराश्चित्वा, विविधाः सुन्दर ताराश्चित्वा मौक्तिकहारं रचयाम। राघव माधव सीते ललिते vimanyanam रचयाम। अम्बुदमालाम् अम्बरभूषाम्, अम्बुदमालाम् अम्बरभूषाम् आदायैव हि प्रतियाम। दुःखित पीडित कृषिकजनानां, दुःखित पीडित कृषिकजनानां गृहेषु हर्षं जनयाम। राघव माधव सीते ललिते vimanyanam रचयाम, vimanyanam रचयाम। तो इस प्रकार से इस गीत को हमने सस्वर गा लिया है। आप भी इस गीत को गा सकते हैं। चलिए अब हम इस पाठ को बहुत सरल तरीके से हिंदी में अर्थ समझ लेते हैं। सर्वप्रथम प्रथम श्लोक को देखिए। राघव माधव सीते ललिते, हे राघव, हे माधव, हे सीता, हे ललिता। vimanyanam रचयाम, आओ हम हवाई जहाज बनाएं। विमानयानम कहते हैं हवाई जहाज को। चलो हम एक हवाई जहाज बनाएं। नीले गगने विपुले विमले, नीले और विपुल यानी विस्तृत गगने फैले हुए इस स्वच्छ आकाश में वायु विहारम करवाम, वायु विहार करें। चलो उड़ चलें, आसमान को हम छुएं, एक ऐसा विमान बनाएं जिससे हम उड़कर आकाश में चलें। ऐसी आकांक्षा, ऐसी कामना यहाँ पर कवि कर रहा है। उन्नत वृक्षम तुंगम भवनम, उन्नत वृक्ष और तुंग यानी बहुत ऊंचे भवन को क्रांत्वा पार करके आकाशम खलुयाम, आकाश में हम जाएं। अब जब हम विमान बनाएंगे और वायु विहार यानी आकाश में घूमने का मन बनाएंगे तो हम कैसे कैसे जाएंगे, उड़ने की प्रक्रिया को बता रहे हैं यहाँ पर। कहते हैं हम ऊंचे ऊंचे पेड़ों को हम पार करेंगे, ऊंचे भवनों को पार करके उसके बाद हम आकाश में जाएंगे। अभी आकाश में पहुंचे नहीं है, अभी और भी बता रहे हैं। देखो कहते हैं कृत्वा हिमवंतम सोपानम, हिमवंतम हिमालय को कृत्वा बनाकर, क्या सोपानम सीढ़ी बनाकर, हिमालय को सीढ़ी बनाकर चंद्रलोकम प्रविशाम, हम चंद्रलोक में प्रवेश करें। यानी पहले नीचे नीचे के छोटे छोटे पेड़ों को, उसके बाद बड़े बड़े भवनों को, उसके बाद हिमालय को हम सीढ़ी बनाएं और चंद्रलोक की ओर प्रस्थान करें। अगले श्लोक में कहते हैं शुक्रश्चंद्र सूर्यो गुरुरीति, यह शुक्र है, यह चंद्र है, यह सूर्य है और यह गुरु है। ऐसे ग्रहान ही सर्वान, सर्वान ग्रहान यानी सभी ग्रहों को गणयाम, गणना करें। हम आसमान में पहुंच चुके हैं, अब वहां पर हमारे आसपास में शुक्र है, सूर्य है, चंद्रमा है, गुरु है, इन सब ग्रहों को हम ऐसे उंगलियों से दिखा दिखा कर गणना करें, ऐसी कामना कवि यहाँ पर कर रहा है। अब कहता है विविधा सुंदर ताराश्चित्वा, विविध यानी अनेक प्रकार के सुंदर ताराओं को चित्वा चून कर मौक्तिकहारम रचयाम, हम मोतियों की माला बनाएं। किससे? छोटे छोटे जो टिमटिमाते हुए तारे हैं उन तारों को हम चुन चुन कर बहुत सा इकट्ठा करने के पश्चात हम एक ऐसी माला बनाएं जो मोतियों की माला सी लगे, वो ताराओं की माला। और उसके बाद आगे कहते हैं अंबुदमालाम अंबरभूषाम, अंबुदमालाम बादलों की माला, अंबरभूषाम आकाश के भूषण स्वरूप। ये बादल आकाश के आभूषण हैं, इनको क्या करेंगे? आदाय वही प्रतियाम, लेकर ही हम लौट आए। दुखित पीड़ित कृषिक जनानाम, दुखित पीड़ित कृषिक जनों के गृहेषु हर्षम जनयाम, घर में हम हर्ष को उत्पन्न करें। कवि की कामना है हम ऐसे विमान की रचना करें जिस विमान से हम आसमान में जाएं, आकाश में एक एक ग्रहों को देखें, गणना करें, उनके साथ खेलें घूमें। उसके बाद हम वहां से ताराओं की टिमटिमाते हुए ताराओं की माला बनाकर हम गले में धारण करें। आसमान के भूषण स्वरूप मेघ को हम साथ लेकर लौट आए, जिस मेघ से बारिश हो और दुख, दुखित हुए पीड़ित हुए कृषकों के किसानों के खेत खलियान हरे भरे हो उठे। बारिश से खेत खलियानों में अन्न उपजता है, इस कारण हम बारिश को भी साथ में लेके आए और खूब सारा वृष्टि करवाएं। ऐसी कामना यहाँ पर कवि डॉक्टर विश्वास जी ने की है। इस गीत को पढ़ने के बाद आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा होगा तो जरूर लाइक करिएगा। अब हम आगे इसके अभ्यास को करते हैं। चलिए, प्रथम अभ्यास है पाठे दत्तम गीतम सस्वरम गायत। पाठ में दिए हुए इस गीत को स्वर के साथ गाइए। देखो हमने तो गा लिया है, है ना? अगर एक बार और सुनना है तो आप जाके सुनिएगा। अब दूसरा अभ्यास है कोष्ठकांतर्गतेषु शब्देषु तृतीया विभक्तिं योजयित्वा रिक्तस्थानानि पूरयत। कोष्ठक में यानी ब्रैकेट के अंतर्गत दिए गए शब्दों को लेकर उसमें तृतीया विभक्ति जोड़कर रिक्त स्थान यानी खाली स्थान को हमें पूरा करना है। देखो क में सा खाली स्थान है, जलेन मुखम प्रक्षालयति, वह कोई लड़की या महिला है वो जल से मुख प्रक्षालित करती है, तो जल का विशेषण विमल शब्द है, इसमें हम क्या करेंगे? तृतीया विभक्ति लगाएंगे। विमलेन, वह विमल जल से मुख प्रक्षालन करती है, धोती है। अब ख है राघवः खाली स्थान विहरति, राघव घूमता है, किससे? विमानयान लिखा हुआ है, हम करेंगे विमानयानेन, विमानयान से, ऐसे। अब ग है कंठः शोभते, गला शोभित होता है, सुशोभित होता है। किससे? मौक्तिक हारेण। मौक्तिक हार शब्द में हम तृतीया विभक्ति एक वचन लगा के मौक्तिक हारेण करेंगे। मौक्तिक हार से कंठ सुशोभित होता है। अब है घ में नभः खाली स्थान प्रकाशते, आकाश प्रकाशित होता है। किससे प्रकाशित होता है? सूर्येण, सूर्य से। सूर्य शब्द में फिर तृतीया विभक्ति। अब है पर्वत शिखरम खाली स्थान आकर्षकम दृश्यते। पर्वत का शिखर किससे आकर्षक दिखाई देता है? अंबुदमालया। अंबुदमाला शब्द में हम तृतीया विभक्ति लगाएंगे। अंबुदमाला यानी बादलों के माला से पर्वत का शिखर बहुत सुंदर लगता है। अब तृतीय अभ्यास है भिन्न वर्गस्य पदम चिनुत। भिन्न वर्ग वाले पद को हमें यहाँ पर चुनना है। जैसे यहाँ पर एक उदाहरण दिया गया है, वो आप स्वयं पढ़ें। मैं क नंबर का पढ़ रहा हूं। पत्राणि पुष्पाणि फलानि मित्राणि। पत्र, पुष्प, फल ये एक कैटेगरी के हैं। भिन्न वर्ग का भिन्न कैटेगरी का क्या है? मित्राणि। उसी तरह से जलचर, खेचर, भूचर, निशाचर। ये जलचर जल में रहने वाले, खेचर आकाश में रहने वाले, भूचर भूमि में रहने वाले, निशाचर होते ही नहीं है, यानी रात में चलने वाले, रात में चलने वाले कोई नहीं होते, इसी को अलग करते हैं। गावः सिंहाः कच्छपाः गजाः, गाय, शेर, कछुए और हाथी। ये कछुआ पानी में भी रहता है, इसलिए इसको अलग कर देते हैं। ये सब जमीन में रहने वाले हैं। बाकी मयूराः चटकाः शुकाः मंडूकाः, मयूर, गौरैया, शुक और ये मंडूक यानी मेंढक कहां से आ गया बीच में भाई? ये मेंढक को बाहर करो, इधर कर देते हैं मेंढक को। पुस्तकालयः श्यामपट्टः प्राचार्यः शौचिकः। पुस्तकालय स्कूल में होता है, श्यामपट्ट विद्यालय में है आपके। प्राचार्य यानी प्रधानाध्यापक भी स्कूल में है। अरे ये शौचिक, ये तो दर्जी है ना, इनका तो दुकान अलग होता है, इनको अलग करो। लेखनी पुस्तिका अध्यापिका अजा, लेखनी यानी कलम, पुस्तिका यानी किताब, अध्यापिका पढ़ाने वाली अध्यापिका गुरुजी हो गई, अजा यानी ये बकरी, बकरी आ गई बीच में, इसको हटा दो। अब हम चतुर्थ अभ्यास करेंगे। प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत, प्रश्नों के उत्तर लिखना है। के वायुयानम रचयन्ति, कौन वायुयान को बनाते हैं? राघव माधव सीता ललिता च वायुयानम रचयन्ति, ऐसा हमने पढ़ा है ना अभी, यही तो बनाना चाहते थे। वायुयानम कम कम क्रांत्वा उपरि गच्छति, वायुयान किस किस को पार करके ऊपर जाता है। उन्नत वृक्षम, ऊंचे पेड़ को, तुंगम भवनम और ऊंचे भवन को, क्रांत्वा उपरि गच्छति, पार करके ऊपर जाता है। हिमालय को तो सीढ़ी बनाई थी उसने, ऐसा मत सोचना। वयम कीदृशम सोपानम रचयाम, हम किस प्रकार के सोपान यानी सीढ़ी को बनाएं? वयम हिमवंतम सोपानम रचयाम, हिमालय को सीढ़ी बनाएं। वयम कस्मिन् लोके प्रविशाम, हम किस लोक में प्रवेश करें? वयम चंद्रलोकम प्रविशाम, हम चंद्रलोक में प्रवेश करें। आकाशे काह चित्वा मौक्तिकहारम रचयाम, हम आकाश में किनको चुनकर मोतियों की माला बनाएं? आकाशे ताराह, छोटे छोटे टिम टिम करते हुए ताराओं को चित्वा चुनकर मौक्तिकहारम रचयाम, मोतियों की माला बनाएं। केशाम गृहेषु हर्षम जनयाम, किसके घर में हम खुशियां लाएं? कृषिक जनानाम गृहेषु हर्षम जनयाम, किसानों के घर में हर्ष यानी खुशी को जनयाम उत्पन्न करें। अब पंचम अभ्यास है विलोम पदानि योजयत, विपरीतार्थक शब्दों को हम जोड़ें, ऐसा ये अभ्यास है। उन्नतः ऊंचा, इसका अवनतः नीचा अर्थ हो जाएगा। गगने यानी आकाश, इसका उल्टा पृथिव्याम हो जाएगा पृथ्वी में। सुंदरः सुंदर, इसका उल्टा असुंदरः। चित्वा चुनकर, विकीर्य फैलाकर। दुखी दुखी और सुखी सुखी हिंदी में भी होता है। हर्षः हर्ष, शोकः शोकः। अब हम षष्ठ यानी छठे अभ्यास को करने जा रहे हैं। समुचितैः पदैः रिक्त स्थानानि पूरयत, उचित शब्दों के द्वारा खाली स्थान को भरो। देखो यहाँ पर उकारांत शब्दों के सातों विभक्ति यानी संबोधन के साथ आठों विभक्तियों में रूप हैं, उनको हम एक एक करके भरते हुए चले जाएंगे। जैसे प्रथमा विभक्ति के यहाँ पर भानु हो, भानु द्विवचन में दिया गया है, बहुवचन में भानवः लिखेंगे। द्वितीय विभक्ति में गुरु शब्द के लिखना है गुरुम गुरु गुरून। तृतीय विभक्ति में पशु शब्द को लिखना है पशुना पशुभ्याम पशुभिः। चतुर्थी विभक्ति में साधु शब्द को लिखना है साधु पशु गुरु, ये सब उकारांत पुंलिंग हैं, सबके समान चलेंगे। साधवे साधुभ्याम साधुभ्यः, इस प्रकार से बनाएंगे। अब पंचमी में बटु शब्द को करेंगे बटोह बटुभ्याम बटुभ्यः। अब षष्ठी में गुरु आ गया फिर से, गुरोह गुरुवोह गुरुणाम। सप्तमी में शिशौ शिशवोह शिशुषु, शिशु शब्द से बना। अब हम संबोधन को देखते हैं। हे विष्णोः, हे विष्णु, हे विष्णवः, ये विष्णु शब्द से बना। यहाँ पर जितने शब्द दिए गए हैं उन सब के समान रूप चलते हैं। हमने एक ही रूपमाला में इतने सारे शब्दों को ठीक से समझ लिया। अब हम सप्तम अभ्यास को करते हैं। पर्याय पदानि योजयत, समानार्थक शब्द को जोड़ना है। जैसे गगने आकाश में, इसका आकाशे हो जाएगा। विमले यानी निर्मल शुद्ध, इसका निर्मले बन जाएगा। चंद्र चंद्रमा, इसका पर्यायवाची निशाकर भी होता है। सूर्य इसका दिवाकर हो जाता है। अंबुद यानी बादल, इसका एक पर्यायवाची नाम जलदह भी है। चलो इसके साथ आपके पाठ और अभ्यास दोनों पूरे हो गए हैं। पाठ और अभ्यास आपको पसंद आया होगा, जरूर लाइक कीजिएगा। नमो नमः, पुनर्मिलामः, धन्यवादः।